नमस्कार, Parenting in the Time of Corona के पांचमे सेशन में आप सब लोग का स्वागत है आज की चर्चा में हमारे साथ में हैं दिली के उपमक्र मंतरी श्री मनिश सोधिया जी हमारे साथ में सिक्षानी देशक दिली सरकार श्री बिनैबूशन जी हमारे साथ हैं स्री योगेश प्रताब जी जो डेप्टी डेरेक्टर है डेरेक्टर टाफ एजूकेशन डेली गवर्वर्मेंट में हम सब लोग आज इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और आगे बढ़ने से पहले मैं तोड़ा रीकैप करना चाहूँगा पिछले हफ़ते हमने मुखे तह तीन मिंदों उपर बातचीत करी थी अहली जो हमारी चर्चा थी वो ये थी कि जो हमने एक इनिशियेटिव लिया था जो बच्चे ग्यारवी से बारवी में जा रहे हैं उन सब के लिए लाइफ क्लास्स औरगनाईज की गई थी उस लाइफ क्लास में हम लोग गए और टीचर से बात किया उसके बाद बच्चों से भी बात किया उनका फीडबैक लिया कि किस तरीके से ये क्लास्स चल रही हैं वो हमें पता चला उसके बाद हमने एक नई पहल पिछले हफ़े लाउंच की थी जो खान अकैडमी के पार्टनर्शिप में थी इसमें हम लोग ने नवी कक्षा में पढ़ने वाले बच्चों के लिए मैथेमेटिक्स की टीचिंग स्टार्ट करी थी वो एक पहल पिछले हफ़े लाउंच की गई थी और तीसरा जो गतिविधी हमारी थी पिछले हफ़े में वो ये थी कि हमने पेरेंट्स से बात किया था लार्जली उन बिंदूँँ पर जहां पे पेरेंट्स बहुत डिरेक्ली इन्वाल रहे हैं जैसे कि जो मिशन बुनियाद और हैपिनिस की क्लासिस पेरेंट्स के माध्यम से आठमी तक के बच्छों के लिए जो कराई जा रही है घर पे उसका किस तरीके का फीड़बैक पेरेंट्स का रहा है उसके बारे में हमने बात करी जो एक्टिविटीज उनको SMS और IVR की माध्यम से मिलती है उसके बारे में चर्चा करी थी और उनके साथ इस बात का भी फीड़बैक लिया था हमने कि जो हर शाम चार बजे जो हैपिनिस क क्लासिस चलती है उसको कैसे वो देख रहे हैं उससे वो क्या चीज सीख रहे हैं तो यह सारी हमारे चर्चा का दायरा था पिछले हफते इस हफते हम लोग यानि कि आज हम लोग किस किस विशह पर बात करने जा रहे हैं उसके लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा सिक्षा ही lockdown में हैं अभी घर में ही हैं तो क्यों ना इनके लिए हम spoken English का class उनके लिए online चलाएं तो इसी मामले में हम लोग ने British Council और Macmillan से हम लोग ने बात की तो और वो लोग agree हो गए हैं तो हम लोग यह भी चाह रहे हैं कि अगले महिने में अगले एक दो महिने के लिए online बच्चों के लिए एक spoken English का class चलवाएं और यह इसके साथ यह personality development में भी काफी मदद करेगा यह चीज़ और आज के प्रोग्राम में हम लोग थोड़े से जितने भी हमारे stakeholder हैं सब से एक बार हम बात भी करेंगे जैसे हमारे बच्चे हैं teachers है parents हैं सब के बारे में feedback लें इसलिए कि उसको उसमें हमें कुछ सहयस्तर भी मिलते हैं और कुछ भी बहामें कहीं भी लगता है कि कहां कहां improve किया जा सकता है आगे जाने पहले योगेश जी आप से पूछना चाहेंगे कि आपने अभी दो सेशन फेसिलिटेट करवाये थे प्राइवेट स्कूल्स के साथ में भी क्योंकि हमारे वहां पर प्ढ़ने वाले बच्चे हमारे ही बच्चे हैं उनके साथ में भी आपने चर्चा करवाई है कुछ उसके बारे में बताना चाहेंगे मैं दिल्दी के तरफ maximize में बात कर एफ निए मैं बात कर एह हूं गाजिवाद रुपी के राता हूं मैं छार्मिन तरह में डाहता हूं और वहां के पी जो ऊम्मीटिए है ऑर यह जोगफ्चे है जो बच्चे है जो प्रयविव this स्कूल के गवर्मेंट स्कूल के अब आज्यों किया कि हम ब्रॉजड ऑन लेकृण कि उनलाइन खुरू करते हैं और जनता के वीच में रखते हैं ताकी लोग हम भी उनलाइन का शिस्टम आया है यह अचानक आगजा है मतलब ना तो हम लोग इसके लिए तयार थे इतने बड़े पैमाने पर उनलाइन करने के लिए ना हमारे बच्चे तयार थे ना देपार्टमेंट और ना टीचर्स उस तरह से सारे टीचर्स, कुछ टीचर्स तो बहुत वेल डवश थे लेकिन कुछ टीचर्स उस तरह से तयार नहीं थे घरों की स्थिति भी हम जानते हैं, पैरेंट्स भी उतने तयार नहीं थे पूछते रहें कि हमने ओनलाइन क्वासिय शुरू कर दी है उससे काम नहीं चलेगा हमें, कैसा चल रहा है ये इंटरनेट से कनेक्ट बच्चों के बीच में और इंटरनेट से एक पोउस बेरी दिल्चस्पी जादा है जानने की आप बताएं इसमें क्या है को अगे तो सबसे पहले चलते हम लोग पहला फीडबैक लेते हैं जैसा कि मैंने कहा कि हमने पिछले अफ़ते खान अकैडमी की पार्टनर्शिप में नवी कप्षा के बच्छों के साथ में गड़ित की टीचिंग लर्निंग शुरू करी थी इसमें हमारे दो तरीके के बच्छे थे एक बच्छे जो आठमी से इस बार पास होगर के नवी में आये हैं और दूसरे बच्छे जो अलड़ी नवी में हैं और वो अभी अपने रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं इन दोनों ही बच्छों के लिए मैथमेटिक्स क्लासे शुरू करी गई थी लगबग इसमें 4,80,000 बच्चों को इंगेज किया गया था और मुझे पता चला कि पहले ही दिन जैसे ही ये पिछले मंडे को ओपन किया गया पहले ही दिन 35,000 बच्चों ने लॉग इन किया था और इसमें अब तक जो मैं रिपोर्ट देख रहा था उसमें इस हफते में अब तक हम लोग 6 सशन चला चुके हैं मतलब 3-3 सशन चल चुके हैं हमारे दोनों ही ग्रूप अब बच्चों के साथ में और इसमें लगबग एक लाख 20,000 बच्चे और इससे जुड़ चुके हैं तो बाकी और डीटेल समझने के लिए मैं सीधे इन्वाइट करूंगा हमारे साथ में संदीप है खान अकैडमी टीम को लीड कर रहे हैं वो बताएं तो पहली बात में ये शेयर करना चाहता हूं कि ये प्रोग्राम काफी अच्छा चल रहा है तो पहला ही वीक है और वो भी खतन नहीं हुआ है लेकिन हमने हमारी जो डेटा ट्राकिंग हो पतारी है कि एक लाख 20,000 स्टूडन्स ने एक लाख 20,000 स्टूडन्स ने उन लिंक्स को फोला है और यूज किया है दूसरी चीज़ जो बात हुई थी पिछले हफ्ते वो यह हुई थी कि कैसे सपोर्ट देंगे तो उसमें 57 लोगों को हम लोगों ने टेकनिकल सपोर्ट देने के लिए लिए ट्रेनिंग दिया इस हफ और यह सब वेबिनार्स के थू हो रही है पहली ट्रेनिंग खतम हो चुकी है जिसमें 200 टीचर्स अलड़ी ट्रेन हो गये हैं और दो और अभी आज होगी और तीन कल होगी तो अभी कर तक का स्टार्स अपडेट यही है तो हमारे साथ इस कॉल के संदीब कुछ बच्चे भी को भी कॉल पर हैं दिखाई दे रही है मुझे पर मिंदर कुमार जो नोडल ओफिसर है इस प्रोजेक्ट को डियोई डेक्रेट अफ एड्यूकेशन की तरफ से जो कॉडिनेट कर रहे हैं वो भी स्कॉल पर है तो मैं सीधे कुछ बच्चों से ही बात करता हूं साक्षी आप अर्पीड सेक्टर 11 रहेनी सर मेरा जो फीट बैख वो बहुत पॉसिटिव पाउसर जो प्रॉजब कर मुझे बहुट अच्छा लगा क्योंकि मेरी मैंस उती वह फोड़ी सी बिक्ति एर सेवं और सिख्ते में और एड में खीग होई बट अब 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 जाने जो बोलते है उसे हमारी माइन देपलमेंट इसे हमें मदद मिलते हैं कि हमने कितना अच्छी से सीखा है और वीडियो जो हम बार बार पाउस करके या अगर हमने कोई पॉंट मिस्स कर दिया है तो हम रिपेटिली सही ठीक दंग से करके हम समझ सकते हैं और इस टाइम पर जब यह बहुत बड़ा पैंडिमिक है COVID-19 इस टाइम पर जब हमारे रगलर ध्लास्रॉम्स नहीं हो पा रहे हैं उस टाइम पर हमें बहुत है जो हमें डिरेक्टली ही हमारे कंसेप्त को क्लियर कर रहा है तो साक्षी इस हफ्टे आपने कौन-कौन से टॉपिक पर पढ़ाई करी? सर इस हफ्टे मैंने जो फॉर्स्ट मैंने भीजा थो वो रैशनल नमर्स के बारे में पढ़ा था सर इसमें एक प्रॉबलम है कि इसमें टोपिक्स दिये जाते वह अपस में तो इसले जो यह टोपिक्स दिये जारे हो अगर मारी एंसे आज़ी कनसेप्ट्स चैप्टर वाहिस अगर बैएश्री है थांक्यू साक्षी बहुत उस्पूल है हम यह उमीद करेंगे कि हमारे साथ ही खान अकैडमी से भी इसको सुन रहे हैं आपकी इंपुट को वो आपके इंपुट की रोश्नी में इसको और बहतर कर पाएंगे थांक्यू साक्षी खुष्बू आर्पी वीवी राज की प्रद्वाविकास विद्याला गांधी नगर से हैं कुष्बू आप सुन पारी हैं मैं तो आम खुष्बू प्रॉम आर्पी वीवी गांधी नगर खान अकैडमी की जो वीडियोज है वह हमारे बहुत जादा बेनिफीशन है क्योंकि ख फिवीज है कि अपते हमारे पॉस्ट वीडियो आई वो राशनल नंबर इन विजिसमें उन्होंने नंबर इर्राशनल नंबर इन डाउनल नंबर फोल नंबर और इन इंटिजर को बहुत अच्छे था अर्पी अप्र्स की तो कुष्ट जो हमें इस्म्टिफाय करना सिख ख तो जब आपने पढ़े हुए थे और अब जब इदिन को वीडियो तो तो क्या बेसिक अंतर आपको नजर आ रहा है जो हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था है और खुश्बू अगर मैं आपसे बोलूं कि आपने अभी एक हफ्ते तक की एक लासे अटेंड करी है आप अगर कोई सुझाव हमें देना चाहें कि इसको और कैसे बहतर किया सकता है तो क्या सुझाव होगा आपका मैरी क्लास भी करते है तो उनकी एक प्रफ्लम अगरी ती कि झो अ माम यसर जो भी समझा ते उस थो कि पले है वो जो है ऐसे उस्टाइप बोलते है उसामझ नहीं ए ती चाहते है तो नहीं तो यू वैडियो की जो बोलते है और वों तो ऑड़ी नॉम्मल इंगर्ज में बढ़िया सो आपका आपका इंपुट हम शेर करेंगे खान एकाडमी के साथ में बहुत अच्छा पुश्बू थैंक यू सो मच आल दे बेस्ट हम बूफ करते हैं हमारे कुछ टीचर्स भी इस शो पे हैं अभी अंजु पाथक अंजु आप शेर करना चाहेंगी अंजु ने क पुछ आपका इंपूछ आपका इंपुट हैं किस तरीके से हम अपने स्टूट्स को और असिस कर सकते हैं पैरेंट्स और बच्चों के क्ल आपका रहे हैं रात को आठाट बजे बी इस ते यह पता चलता है कि कैसे वह अग्टिवली एंगेज हैं और कोशिश कर रहे हैं इ हम लोग पुरी तरीके से असिस्ट करना की कोशिश कर रहे हैं एक चीज़ में यह स्पेसिफिकली कहना चाहूंगी सर रिगारिंग दी खान अकादमी ओनलाइन कोर्स इंपॉर्टन बात आज के यह है कि इस ओफरिंग लेवल अफ लेक्सिबिलिटी तो दूट्स हम जैसे ज अधिज विवल जा खाते हैं जिसमें उसी ताइम लोगिन करना है और कुछ सेख लिए इसमें अभ लेक्सिबिलिटी ओफर करें बच्चा जब अज चाहर बट्चा जब अबेल हो इस प्लैट्वर्म बे जा कि वो सीख सकता है तो इस वज़े से इस वज़े से इस गिज़ तो बीए हुच सक्सेस थैंक यू अंजू थैंक यू वेरी गुड डॉक्टर सुष्मा आप तो मैथमेटिक्स की टीचर भी है दिली गॉवर्मेंट के स्कूल में आप बताएं कि कॉंडें के वारे मेंदर कोई कॉमें आपका कोई सुझाव है तो कॉंटेंट जो है वो सी बीए सी और एंसे आर्टी के सिलेबस से एलाइन किया हुआ है इसमें कुश्चन्स भी करवाई जा रहे हैं और चॉक एंड बॉर्ड मेथर्ट से जो है क्लास्रूम कीचिंग को रिकॉर्डिंग पे लिया गया है इसमें परपस मेरा जानने का और मेरा आप लोगों से बात करने का यह है कि जब आप जब लॉकडाउन के समय में इनकी क्लासिस चल रही है तो इस मीडियम से चल रही है कल स्कूल खुलेंगे ही जुलाई में खुलें अगरिस्ट में खुलें जब भी खुलेंगे तो उस वक्त फिर बच्चा आपके पास आएगा तो as a teacher जब आप उसको deal करेंगे तो वहां आपको इस क्रेच से सुरू ना करना पड़े और आपको यह न लगे कि अपरेल से जुलाई तक का समय तो वेश्ट हो गया हमारा और अब हम इस बच्चे को इसक्रेच से पढ़ाना सुरू करेंगे इसलिए सारे it's not parallel it's part of complimentary project की सब किए तो अब को पूरक एक गूफर cash घुसरे को कंकिक करें एक दूसरे को इस वेम्ट क divisions करें एक दूसरे को कंपलीमेंट करें एक दूसरे को कमप्लि atre exactly है तो are we जो बेसिक कॉनसेप्ट है उसको साथ लेके हम चल रहे हैं जब हम स्कूल खुलेंगे तो हम उसको आगे कंटीनु कर सकते हैं कोई इसमें दिक्कत नहीं आएगे तो अगर आप सुझाओ देना चाहें तो अगर आप कुछ सुझाओ देना चाहें तो आपको कुछ इंपूट देना तो आप शेयर कर सकते हमारे साथ उमाशनकर जी सर, सभी को नमस्कार, सुन पा रहे हैं मेरे को सभी लोग, सर जो जैसा खान अकेडमी का चल रहा है प्रोसेस्स यह बहुत अच्छा है, अलागी सेल्फल एक्स्पिनेटरी है और इसी तु कॉम्प्रियंड है, लेकिन साथी साथ कुछ टेक्निकल टम्स हैं, जो थोड़ी स इसी डिफिकल्ट हैं हमारे बच्चों के हिसाफ से, तो अगर साथी साथ उन टेक्निकल टम्स को भी थोड़ा इजी लेंग्वेज में अगर एक्स्पेइन कर दिया जाए साइड वाई साइड बच्चों को कॉम्प्रियंड करने में और हेल्प करें, जैसे माल लिजे हिंद में आता है कि वन अपॉन एक बटे में आता है तो वो बच्चा समझ पाएगा लेकिन अगर वर्टिकुलर हम व्यूत करम कहेंगे तो व्यूत करम वो बिल्कुल टिपिकल हिंदी वाला शब्द हो गया तो वहां पर उसको समझ पाना तो पुड़ा सा मुश्किल होगा करेंगे इस पर सुप्रिया कान अगाडमी से जी बिल्कुल जी बिल्कुल वे आपकी बात बिल्कुल अच्छे से समझ रही हूँ तो आगे जाके जब हम कॉंटेंट बनाएंगे तो हम इस बातकार जरूर सिधान देंगे कि हम ऐसे शब्दों का इस्तमाल ना करें जो कि कर लिया है और टीचर्स से जो हमारी बात हो रही है कि जो टीप्लस लगे हुए हैं उटकर भी यह कि लगातार और यह संख्या पढ़ी तो बाकी बच्चे अभी जोइन क्यों नहीं कर पा रहे हैं अब जो तीन ग्रूप में ट्रेंग हो रही है और जो कल तक ट्रेंग हो जा तो टीचर्स ट्रेंग कर लेंगे उसके बाद भी यह संख्या बढ़ सक्या और अधर आज ही हम ट्रेंग से शिशु करेंगे अपने डीडीज के तु हैड़ फू है और जो इसमें आय है और जो नई शेट है ठीक है सालोची संधीप अधिग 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 एधिग अधि इसको किसी भी चोटे फॉर में भी एकर इसको कंटिन्यू करें पहले दो-तीन हफ़ते जब तक प्रोग्राम स्टेपलाइज होता है और कमिया जो है सब सामने आ जाएंगी तो तल भी ग्रेंग अगले सेग्मेंट पर मूव करते हैं सर जैसा कि हमने पिछले चार सेशन्स मे देखा कि लगबग हर एक बच्चा जो दिली सरकार के स्कूलों में फिलाल इन्रोल है वो केजी से लेकर के आठवी तक की फिर उसके बाद नवी क्लास और जो ग्यार्वी से बार्वी में जाने वाला उन सब के लिए कुछ ना कुछ इंटर्वेंशन्स पिछले चार हफते क दौरान में शुरू कर दिये गए थे एक सेग्मेंट बच गया था ये वो बच्चे हैं जो अभी दस्वी और बार्वी की तमाम सारी परिक्षाएं दे चुके हैं कुछ उनकी परिक्षाएं बाकी हैं और वो अभी वेट कर रहे हैं कि आगे नेक्स्ट क्या होगा ऐसे बच के लिए ब्रेटिश काउंसिल और मैक्विलन एजूकेशन के सहीयोग से एक प्रोजेक्ट लाउंच करने का सोचा है आपके मार्व दर्शन में ये स्पोकन इंग्लिश एंड परस्नालेटी डेवलपमेंट पर होगा मैं सर इसके डीटेल में जाने से पहले आप से जानना च ही है और मैं इस पक्ष में नहीं हूँ कि सारे बच्चे सब कुछ अंग्रेजी में बोले हिंदी हमारी भाषा है और हिंदी में ही बात हो हिंदी में पढ़ाना हो लेकिन और किसी बच्चे के अंदर ही नहीं आनी चाहिए कि हमें अंग्रेजी ठीक से नहीं आती है पर फिर English as a subject, English as a medium आज की एक बड़ी जरूतों में से है राष्टे इंतराष्टे इस तर पर अगर बच्चे को आगे बढ़ना है तो अंग्रिजी भी उसका एक आधार रहती है तो ये एक सहियोग है कि अब lockdown की वज़े से हम बच्चों को ऑनलाइन पढ़ने के और बढ़े हैं और इसमें शुरू कर रहे हैं पर ये उसी काएक हिस्सा है तो आज इसको हम लोग लुग लांच कर रहे हैं British Council और Macmillan Education के सहियोग से कॉल पर लीजिए हमारे साथ British Council और Macmillan की टीम है British Council की तरफ से टॉम है हमारे साथ जो डिरेक्टर North India British Council है उनकी सहियोगी रितिका है एसिस्टेंट डिरेक्टर हमारे साथ में राजेश पसारी है MD Macmillan Education Initiative इंडिया से वंधना है और मनीश है पूरी टीम British Council की और Macmillan की जिन्होंने पिछले कुछ दिनों के दावरान में बहुत क्लोजली हमारे साथ में काम करते हुए ऐसे content हमारे लिए निकाले है जो अगले हम दो महिने तक की अपने बच्चों के साथ में दस्वी और बारवी में जो हमारे बच्चे है वो उस content की मदद से सीख सकेंगे तो हम सीथे जाते हैं आप टीम से वन्ना आप बताना चाहेंगी कि ओवराल मॉडल क्या है हम लो क्या करने वाले है Sure, sir Firstly, good afternoon everyone Thank you for giving us this opportunity to show our content to you So in this course, there are two parts The first is everyday English where they will learn words and phrases that they can use for example, when you have to book a ticket or when you have to order food how do you order it using a menu card or how do you basically navigate yourself if you are going into a new city These different types of functional things they will be able to do So we have provided sample content there they can listen to those dialogues they can make their own dialogues and they can also record their own voice when they are doing this And your second section is personality development just maybe we have got self-learning videos These have been put together by experts who will actually be talking in a mixture of Hindi and English and on things like peer pressure how to handle media, empathy, grooming and then the children will learn on basic skills like interviewing That said, the course is only introductory because it is only 30-40 hours and after this should be a proper motivation for the students so that they start actually learning these skills or developing these skills Usually, all the courses you have to do have a lot of personal interaction but right now everything has to be online How effective it would be online? So the first part of it which is everyday English English has four skills listening, speaking, reading, writing Now reading, writing and listening are three which can be done online The fourth one speaking definitely requires a face-to-face engagement and secondly, the child will not be as motivated as he would be in a face-to-face program So if the basics are right that the child himself is self-motivated yes, he will go online and be able to grasp a lot but it cannot be a substitute for the face-to-face program Our idea is that they do it when they are there This is what the first screen will look like when the student comes and it will work perfectly on a cell phone as well any smartphone that the student has or a laptop, desktop whatever he has So the first part of it is everyday English Manish can Okay, now Manish just a second This is the message that we want to give the students that firstly this course is designed for them to work about 30 to 45 minutes of task every day Now the because the course is self-learning and self-paced we cannot say that every student will spend that much time they can easily somebody who is fast can go to the next one somebody is slow can maybe do the same activity twice The course will start with a self-assessment to know where the student is In English language there is a common framework on which you can check students Manish, can you go into English everyday English please? Yes, Wanda So we One minute Manish Just go back So the Yeah So as you can see there are days given there Day 1 to day 30 is what you will probably be able to see on the screen and only one day's content will be made visible to the child at a time So let's say it is day 1 he can see day 1 when he goes to day 2 he will be able to see day 1 and day 2 books So every day an SMS with this particular link will be sent to the children who are enrolled here and using that link the child can enter that particular segment and then navigate there after Is that what you are saying? Absolutely right So when they go into English on the first day they will get this assess your English to see the test Manish can you go on that please? The green one Okay Thank you and maybe it would be a good idea to also inbuilt just as you have a pre-assessment similarly say every 10 day or every 8 day if the child wants to assess to see how far he or she has come they should be able to do that So we can do that sir we can you know share this assessment after every 10 days the link of this assessment after every 10 days they can go and check how they have improved has their level improved or not because after every test of 25 questions they get to see their level where they are today and then after every 10 days they can do that and see if they improved on that or not Yeah that's exactly right we I think that's a great idea that we can intermittently put in in a short test just so that students are able to see their progress I think it will be really motivating I think that's a good idea So wonderful Thank you Thank you very much Thank you It's a wonderful initiative and we look forward to have more results from it So from this coming Monday all our 2,70,000 children would be getting an SMS with a link and they would be able to join this course So thank you Team British Council and Team Macmillan Thank you Let's move to the next one Next Fieldback Today's We are reaching the end of the last one and this is very important because we have done what we have done in the past four weeks it's very important that we also listen to our teachers and that teachers who are in the school and are regularly coordinating with our children to see them that they are reaching to the next one or not So first we will join and talk about some teachers के साथ में बात करते हैं यहाँ पे आपके अपने स्कूलों में जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो जो अलग-अलग इनिशियेटिव्स पिछले चार हफ्तों के दौरान में ली गई है वो किस हद तक बच्चों तक पहुंच पा रही है और बच्चे उसका लाव उठा पा रहे ह जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि एक जो बारवी कक्षा के लिए लाइफ क्लास जो चल रही है इस हफते अब तक 22 क्लास हो चुकी है यानि कि हर क्लास जो हर विश्य की जो क्लास है वो दो-दो कक्षाएं उनकी इस हफते में चली है जो इस हफते हाइस नंबर रिकॉर्ड किय गया है वो इंग्लिश का है अन्तिस हजार पांसो चोहतर बच्चों ने एक साथ एक दिन ये क्लास अटेंड करी है और जो लोएस्ट नंबर है वो हमारा केमिस्ट्री का है आठ हजार बहतर तो हम यह आपके साथ में समझना चाहेंगे कि बच्चों का क्या फीडबैक निकल कर क्या रहा है और आप सब लोग भी इसको जब ट्रैक कर रहे हैं तो कैसा लग रहा है तो मैं सबसे पहले पूछना चाहूंगा अन्जू निव फ्रेंड्स कॉलोनी सर्मुजय कन्या विद्याले से हैं हां जी सर अभी तक तो बच्चे अच्छा रिस्पांड कर रहे हैं यह उनको फ्लेक्सिबल है उनके लिए टाइम और मेरे ख्याल से कि अभी तक तो अभी जो हमें आम उनलाइन क्लासिज ले रहे हैं उसमें कुछ कमी है नहीं अभी तक बच्चे कमफर्टिबली समझ रहे हैं उनकी वज़े आपको क्या लग रहे हैं कि वो क्यों नहीं आपा रह है वो एक्सेस नहीं कर पार है इंटरनेट से तो उसके लिए मैंने बच्चों को नंबर दिया हुआ है वो में को कॉल करके कभी भी कोई भी क्वेस्टन होता है पूछ लेते हैं कोई भी उनको प्रॉब्लम होती हो ले लेते हैं इस इस दो ओनली थिंग कि उनके पास अगर है एक्सेस नहीं है तो वो नहीं आपा है ठीक ठीक थांकियो अंजी तो रुपेश यादव रुपेश टीटी मैट्स है जनकपूरी से रुपेश पताएं तो फीडबे की है कि थोड़े से कम है अटेंडनेंस मैंने आज भी बात की ती कुछ लोगों के घर में तो ऑन उनके है बात है ठीक थे घर में रहता है तो आठ से दस बच्चे जैसे अब अधि आज वी जूंक किलास लीत मैं नाइंफ कि अपनी तो आज भी उसमें ते वह इनके बात ह Sak जैसे भी समय मिले आप इसको काम तुरा सा बताइए और अगर शाम को समय मिलता है तो मैं स्वाम को क्लास ले लूगा और जिन में तो दिन में कितने बच्चे हैं आपके ग्लास में जैसे वाटसप पे जो इंप्लूड हुए वो 45 हैं और 8 वी में है 65 में से 50 बच्चे हो पाया आए क्योंकि यह जो लास्ट माइल कनेक्टिविटी है यह बड़ी इंपॉर्टन्ट है कि बच्चों तक वाकई वो चीज पहुच पाए और इसमें हमारे जो टीचर्स स्कूल में है जो बहुत डिरेक्ली इन्वाल नहीं है इस प्रोग्राम को बट वो बच्चों तक पहु अपने बच्चों के साथ करते हूं उसमें उनको क्या फाइदा दिखाई देता है लेट उस टेक सम कॉल्स अठ्षन प्रोग्राम क्या है जब ढगए जो अवं लिए बच्चे की पढ़ए जिप लिए है कि अभी तो फॉर गळए यह जो हम एसे मेश वगरा उसको फॉन भेज ए हैं इस से मदद मिल पा रहे हैं अबिको तो बच्चे अक्टिव हैं है यह तो फिलारी एक्टिव बन आप उसको खर्वाते हो थोड़ा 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 हम थोड़ा थेक अगला थोड़ा थीटना जितना कॉसिबल है और न तो करवा ही रहे हैं आप क्या अगरता हो बराज जी आंप तर मैं तो रियल एले अजन आजन्ट हूं अच्छा, कहाँ पर रहते हैं आप? मैं इस जड़ी लक्षमी नगर्थी अच्छा, लक्षमी नगर्थी रहते हैं, चलो ठीक है बच्चे को पढ़ाव ठीक से कोई दिक्कत तो नहीं है? कोई सुझाव इसके लिए जो हम सिस्टम चला रखे है इंग मैं जोड़ा से सुजाग चाहूंगा, मैं जैसे टीचर्स हैं, जो क्लास टीचर हैं, उने किया कि एक जैसे गुरूप बनाया हुआ तो उसी के अंदर जो हुम्वक भी आता है बच्चों का रुच्छी के अंदर कहने हैं, बच्चे जो है पोष्ट कर दू कर देते हैं, तो ट एक भी स्थार्न के जा पता बच्छी करण और गहा बच्ची के इस डियरहां चे पढ़एर आपके पस इसRE की आज ड़िए अज़कltry आई तो जितने इस्टेक्शन आ रहे हैं इधर से सरकार के और से सब का मकसद ही है कि बच्चों की पढ़ाई का हर्जा ना हो घर पर बैठके तो आप इनको एक्टिविटीज करवाते रहना कोई दिक्कत हो तो बताना ठीक है कहां रहते हो आप राय जुलेना सर राय जुलेना में क जी सर ठीक है थैंक यू हलो हां जी कौन बोल रहे हैं रजनी जी अच्छा रजनी जी अच्छा रभी सर जी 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 कैसी आप बच्चे की पढ़ाई काहां रहती हैं आपका बच्चा कौन सी क्लास में अच्छा तो यह सिक्स्त वाले बच्चे के लिए जो हम फोन पे इंस्ट्रक्शन भेज रहे हैं मिल रही है आपको ना अच्छा तो आप कराती है उसको अच्छा अच्छा बहुत बढ़िया पूरी चलो अच्छा है फैमिली को पढ़ाने का मुका मिल गया बच्चों को चल तब तक आप ऐसे इंस्ट्रक्शन सी पढ़ाना पड़ेगा ज्यादर लई है अब हो जाएगा ठीक है ठीक है प्रजनी जी थैंक्यू करूंगा अगे का विजन क्या है हम क्या करने वाले सबसे पहले तो थैंक्यू वरी मच इतने सारे बच्चों ने आज हमसे बात की और अ साथियों ने हमारे साथ जॉइन करके जो अपना फीड़बेक दिया भी और अपने इस प्रोग्राम का फीड़बेक दिया भी वो भी इंपॉर्टेंट था हमारे लिए इसी तरह से बिटिस कांसिल डिवीजिन की तरफ से जो इनिशेटिव हुआ है हमारे बच्चों को एक नए दौर में प्रवेश कर रहे हैं और ये कोरोना के बाद लॉक्डाउन के बाद भी एक नए रूप में ही सामने आएंगे तो हम भी सरकार के और से कोशिश करेंगे कि इसको इसी तरह से आगे बढ़ाएं और आप सब लोगों की फीड़बेक भी इसलिए इस प्रोग करेंगे इस पर आप सब की फीड़बेक भी चीए हमको पर नए जमाने के स्कूल नए दौर के स्कूल का आगाज हो चुका है तैयार रहते हैं उसके लिए थैंक्यू